हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका Barna cooking house में। फ्रेंड्स, आज हमने सूजी का एक बहुत ही tasty नाश्ता बनाया है वेजिटेबल की stuffing के साथ। ये stuffing कैसे बनी और ये सूजी का नाश्ता पूरा कैसे बनकर तैयार हुआ, इसके लिए चलिए देखते हैं। पूरी वीडियो देखोगे तभी पता चलेगा। इसके लिए सबसे पहले हमने गैस कढ़ाई पे चढ़ा दिया। इसमें बड़ा एक चम्मच या दो चम्मच तेल का हमने गर्म करने के लिए रख दिया। अभी हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरे का। जीरे को चटकने देते हैं हल्का सा। देखिए गैस हमने मीडियम लो फ्लेम पे ऑन रखी है। इसमें डालेंगे अभी हम थोड़ी सी हींग। हींग अगर आप पसंद करते हो तो डालिए, अगर नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कीजिए इसको। मुझे तो हींग का तड़का सब्जियों में या दाल में बहुत ही tasty लगता है, इसलिए मैं ज़रूर डालती हूँ। बस ये दोनों चीज़ें चटक चुकी। अभी हम इसमें डालेंगे एक बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ प्याज। एक बड़े साइज़ का प्याज हमने चॉप कर लिया बिल्कुल बारीक। इसको हल्का ब्राउन करेंगे हम, एकदम से पकाना नहीं है। इसका क्रंचीपन जो है वो ख़त्म नहीं होना चाहिए, इतना हमें पकाना है मसालों को। ज़्यादा से ज़्यादा तीस से चालीस सेकंड, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से चटक रहा है प्याज। बस अभी हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन। अदरक और लहसुन को हमने हल्का दरदरा पीस लिया। पाँच छः कलियाँ लहसुन की ले ली हमने, एक डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा। आप चाहे तो ग्रेट करके भी ले सकते हो, बारीक चॉप करके भी यूज़ कर सकते हो आप, पर इसका फ्लेवर इसमें अच्छा आता है। ऐसे पीसा हुआ होता तो आप पेस्ट भी ले सकते हो। अभी इसमें डल जाएंगे कुछ मसाले। मसालों में सबसे पहले हम डाल रहे हैं इसमें गरम मसाला एक छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें धनिया पाउडर और एक ही छोटा चम्मच जाएगा इसमें हरी मिर्ची का पाउडर। आप चाहे तो हरी मिर्ची को काट कर उसका यूज़ कर सकते हो। मसाले अच्छी तरह से हम पका लेते हैं, कच्चापन निकाल लेते हैं मसालों का। अच्छी तरह से हमने तेल में मसालों को अच्छी तरह से पकाना है। अभी हम इसमें डालेंगे दो टमाटर चॉप किए हुए। आप चाहे तो कद्दूकस करके ले सकते हो या टमाटर की प्योरी भी ले सकते हो। बिल्कुल बारीक चॉप किए हुए टमाटर डाल दिए हमने। अभी टमाटर को भी पकाएंगे हम।
अच्छी तरह से पकाएँगे टमाटर को। अभी हम इसमें डाल देते हैं नमक स्वाद के अनुसार। यहाँ मैं छोटा चम्मच एक नमक का ले रही हूँ। मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से। बस मसाला तैयार है। ये हमने गाजर चॉप कर ली है। चॉपर में हमने गाजर बिल्कुल अच्छी तरह से चॉप कर लिया। आप चाहे तो बिल्कुल बारीक काट सकते हो या फिर आप कद्दूकस करके ले सकते हो। गाजर को हमने अच्छी तरह से मसाले में मिक्स करना है। लगभग एक मिनट के लिए हमने पकाना है मसाले में गाजर को। हल्का सा कच्चापन निकालना गाजर का, बस ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमें सब्जियाँ जो क्रंची चाहिए। ये देखिए गाजर का कच्चापन निकल चुका। अभी हम इसमें डाल देते हैं शिमला मिर्च। शिमला मिर्च भी हमने चॉपर में ही चॉप की है, बिल्कुल बारीक, क्योंकि हम इसकी stuffing भरेंगे इसलिए हमें चॉपर में चॉप करनी ज़रूरी थी। ये हमने Beans भी चॉपर में ही चॉप की है। आप चाहे तो सारी सब्जियाँ बिल्कुल बारीक चॉप करके ले सकते हो या फिर कद्दूकस करके ले सकते हो। सारी सब्जियों को हमने अच्छी तरह से फुल आंच पे गैस पे हमने पकाना है। इसका जो पानी है ये ख़त्म करना है बस। इनको पकाना नहीं है, फुल पूरी तरह से पकाना नहीं है, सिर्फ इनका पानी जो है ख़त्म करना है जब तक तेल ना छोड़ दे। गैस की फ्लेम हमने बिल्कुल फुल कर रखी है। बस सब्जियां बन गई हमारी। इधर हम ले लेते हैं सूजी। सूजी हम यहाँ ले रहे हैं डेढ़ कप। ये जो हमने कप पकड़ रखा है, इस कप के कप के हिसाब से हम डेढ़ कप सूजी ले रहे हैं। ये छोटे वाला कप है, आप जितनी भी चाहिए आपको उतनी यूज़ कर सकते हैं। आप एक कप भी यूज़ कर सकते हो। इसी कप के नाप से हम तीन कप ले लेंगे पानी। डेढ़ कप सूजी के हिसाब से तीन कप हम पानी ले रहे हैं। आप कोई भी कटोरी बाउल कुछ भी सेट कर सकते हो, उसी हिसाब से नाप का चीज़ डाल सकते हो सारी। ये तीन कप हमने ले लिया पानी। पानी को हम गर्म करेंगे पहले अच्छी तरह से। गैस हमने ऑन कर रखी है। अभी हम इसमें नमक डाल देते हैं, एक छोटा चम्मच। नमक थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि हमने सब्जियों में भी नमक डाला था। अभी पानी को आने देते हैं बॉयल, और उसके पहले हम डाल देते हैं इसमें Oil. Oil हमने डालना है एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच हमने Oil डाल दिया और पानी में भी उबाल आना शुरू हो गया है। बस अभी हम इसमें सूजी डालना शुरू कर देते हैं थोड़ी थोड़ी करके, धीरे धीरे।
बस अच्छी तरह से सूजी हमने पकानी है। इसमें जैसे हम हलवा बनाते हैं, बस सेम उसी प्रोसेस से एक डो बनाकर तैयार करना हमने। गैस भी गैस की फ्लेम जो है मीडियम लो थी, अभी हम बिल्कुल लो करेंगे इसकी, क्योंकि ये फुदक रहा है बहुत ज़्यादा। इस स्टेज में हम गैस की लो फ्लेम कर देंगे, फ्लेम को लो कर देंगे, सॉरी। अभी इसको अच्छी तरह से हम पकाएंगे ताकि इसका जो डो बनकर तैयार हो सके, बिल्कुल लो फ्लेम पे। और सूजी भी हमारी पककर पक जाए अच्छी तरह से और डो भी बन जाए। लगातार हिलाते हुए हम इसको पकाएंगे। ये देखिए, लगातार चलाते हुए हमने एक डो बनाकर तैयार कर लिया। अभी हम ये डो करेंगे ट्रांसफ़र एक परात में, किसी बड़े बर्तन में, और इसको हल्का ठंडा करेंगे हम। इतना ठंडा करना है कि जब हम इसको हाथों से मसलेंगे तो इसका जो गर्माइश है हमारे हाथों को ना लगे। ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, पर गर्म होना चाहिए ज़रूर। इसको हल्का सा गर्म चाहिए हमें। हमारा हल्का गर्म है डो। अभी हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच Oil का और इसको अच्छी तरह से हम मसलेंगे। दो मिनट तक लगातार हमने मसलना है। आटा बनाकर हमने तैयार करना है इसका। जैसे हम रोटी बनाते हैं ऐसा डो बनाकर हमने तैयार करना है, एकदम सॉफ्ट। बस एक ये काम हमने गरम गरम डो में ही करना है। जब ठंडा हो जाता है तो फिर ये डो जो है अच्छी तरह से नहीं बनता है। ये देखिए, इसमें पानी की मात्रा अगर कम ज़्यादा हो भी जाती है तो तब भी कोई बात नहीं, क्योंकि ये डो जो है ये सूजी बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करती है। आप बारीक या मोटी सूजी कोई भी ले सकते हो। ये देखिए, लगातार दो मिनट तक मसलते हुए हमने एक डो बनाकर तैयार कर लिया। कितना सॉफ्ट डो बना ये। ये देखिए कितना सॉफ्ट डो बन के तैयार हुआ है। ये देखिए कितना मुलायम लग रहा है, देखने में भी कितना चमक रहा है ये। इधर हमारी सब्जियां ठंडी हो चुकी हैं, इसमें हम डाल डाल देते हैं धनिया कटा हुआ और धनिया को कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स और एक साइड पे करते हैं। और सूजी का ले लेते हैं हम एक पेड़ा, जैसे हम रोटी का पेड़ा बनाते हैं ऐसे हम सूजी का पेड़ा ले लेते हैं और एक इसकी चकली बना के तैयार करेंगे हम। ये देखिए हाथ से, क्योंकि हमने stuffing भरनी है तो इसको फ्लैट करना बहुत ज़रूरी है। अभी हम इसमें सब्जियों का जो मिक्सचर बना कर रखा था वो भर देते हैं। आप इसमें पनीर, चीज़ या बॉयल करके आलू भी इसमें भर सकते हो। इसको अच्छी तरह से बंद कर देंगे और इसको फिर से पेड़ा बना लेते हैं रोटी की तरह। आप चाहे तो गोल इसको राउंड शेप भी दे सकते हो और आप चाहे तो इसको टिक्की शेप भी दे सकते हो। मैं यहाँ इसको टिक्की शेप दे रही हूँ।
एक और बनाकर दिखाती हूँ मैं। फ्रेंड्स, बहुत ही tasty नाश्ता बनकर तैयार होता है ये और healthy भी है। इसमें बिल्कुल भी Oil का ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ है और आगे भी नहीं होने वाला है। जो जो लोग ज़्यादा फ्राई चीज़ें पसंद करते हैं वो इनको फ्राई भी कर सकते हो। मैं सिर्फ तड़का लगाऊंगी इनको आगे चलकर। मैं दिखाती हूँ आपको आगे, देखिए पूरी वीडियो। बस ऐसे stuffing भरकर हमने सारी टिक्कियाँ बनाकर कर लेनी है तैयार। ये देखिए, जैसे हम आलू का पराठा भरते हैं उसी प्रकार हमने stuffing इसकी भरनी है बहुत ध्यान से। बस ऐसे सारी टिक्कियाँ बनाकर हमने तैयार करनी है। ये देखिए, सारी टिक्कियाँ बनाकर हमने कर ली तैयार। ये देखिए, सारी टिक्कियाँ तैयार हैं हमारी। इधर हमने कढ़ाई में तेल डालकर एक बड़ा चम्मच इसको गर्म होने के लिए रख दिया। अभी हम तड़का लगाएंगे इन टिक्कियों को। इसमें हम डालेंगे राई, जीरा और कड़ी पत्ता। पहले राई डाल लेते हैं हम। एक छोटा चम्मच हमने राई ले ली। आप सरसों सीड भी ले सकते हो, राई भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ हमने ले ली जीरा डाल दिया एक छोटा चम्मच। और कड़ी पत्ता के कुछ पत्ते हमने लिए हैं, उनको हाथों से क्रश तोड़ लिए, दो दो पीस कर लिए उनके। इनको हल्का सा सोटे करेंगे हम राई और जीरा चटकने तक। ये देखिए, राई और जीरा हमारा चटक रहा है। अच्छी तरह से हम चटकने देते हैं इनको। हल्का ब्राउन करेंगे। हल्का सा हम कच्चापन निकाल लेंगे, कड़ी पत्ता का भी, राई का भी, जीरे का भी। अभी हम एक एक टिक्की करके इसमें डाल देते हैं जितनी भी आती हैं। जितने बैचेस बनेंगे हम दो तीन बैचेस कर कर इनको तैयार करेंगे। तड़का लगा लेंगे ऐसे ही। एक ही तड़के में बनकर ये सारी टिक्कियाँ तैयार हो जाएंगी हमारी। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हल्का सा तेल डालकर जीरा और जीरा, राई और कड़ी पत्ता डालकर हम फिर से तड़का लगा लेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो। बस इनको हिलाते हुए हमने एक मिनट के लिए एक साइड से पकाना और एक मिनट के लिए हमने दूसरी साइड से पकाना पलट कर। आप इनको डीप फ्राई भी कर सकते हो, शैलो फ्राई भी कर सकते हो बिना तड़के के। पर ये जो राई और जीरा और कड़ी पत्ता का तड़का इसमें बहुत टेस्ट लगता है। एक मिनट के लिए हमने पकाया, अभी हम इनको पलट लेते हैं।
इनको कोई ज़्यादा ब्राउन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी बहुत ही tasty बनकर तैयार होता है ये नाश्ता नाश्ता। ये देखिए, अभी एक ही मिनट के लिए हम इधर से पकाएंगे। लो फ्लेम पे पकाना हमने। ये हमारी हो चुकी हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। ऐसे हमने सारी तैयार कर कर बाकी की भी तड़का लगा कर तैयार कर लेनी है टिक्कियाँ। मैं इसी तड़के में तैयार करूँगी ये सारी टिक्कियाँ। देखिए फ्रेंड्स, ये बनकर हो चुकी तैयार। आप भी ऐसे ही बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने अगर बनाई है तो कैसी बनी है टिक्कियाँ आपकी। ये देखिए, और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे ज़रूर क्लिक करना है, तभी मेरी नोटिफिकेशन आपको वीडियो की मिल सकेगी। ऐसी ही सिंपल सिंपल सी रेसिपी देखने के लिए मुझे फॉलो कीजिए और मिलते हैं अगली रेसिपी में। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।